दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि अभी ठंडियों का मौसम शुरू हो गया है और जैसे ही ठंडियों का मौसम शुरू होता है तो हमें याद आता है रुम हिटर का। तो ये जो मेरा रुम हिटर है ये दो साल पुराना है, तो दो सालों तक तो ये रुम हिटर बहुत ही अच्छे से काम किया। तो जैसे ही ठंडी खत्म होता है मैं इस रुम हिटर को डब्बे में पैक करके और ऐसे ही रख देता हूँ। तो अभी ठंडियों का मौसम शुरू हो गया है, तो मैंने इस रुम हिटर को बाहर निकाल कर जब इसे चेक किया तो मैंने पाया कि इस रुम हिटर का एक भी रॉड नहीं जल रहा है। इसके अंदर में दो रॉड है और दोनों में से एक भी रॉड नहीं जल रहा है। तो यदि आपके भी घर में इस तरह का रुम हिटर है, चाहे आपका रुम हिटर वो खराब हो चुका है या फिर सही से भी जल रहा है, तो भी आपको इस video को देखना जरूरी है, क्योंकि यदि सही से भी जल रहा है तो आने वाले समय में जरूर कभी न कभी वो खराब होगा। तो जब आप इस video को देखे रहेंगे तो बिल्कुल आसानी से आप अपने इस रुम हिटर को रिपेयर कर पाएंगे। इसके लिए आपको कहीं भी मैकेनिक के पास ले आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इस रुम हिटर को रिपेयर करने के लिए दोनों साइड में जो प्लास्टिक के ढक्कन लगे हैं, इन ढक्कन को हमें खोलना पड़ेगा। तो इसमें जहां जहां स्क्रू लगे हैं उन सभी स्क्रू को हम खोल लेंगे। तो सबसे ऊपर में एक स्क्रू लगा है और पीछे में दो स्क्रू लगे हैं और नीचे में एक स्क्रू लगा है। टोटल इसमें चार स्क्रू लगे हैं। हो सकता है कि आपका रुम हिटर थोड़ा सा अलग टाइप का हो तो उसमें कुछ और स्क्रू दिए हों या फिर कम ज़्यादा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। जितना भी स्क्रू दिया है सभी स्क्रू को आप पेचकस की मदद से खोल लीजिए। तो देखिए, मैंने इस रुम हिटर का दोनों साइड का कवर खोल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो रॉड लगे हैं इन रॉड को पहले हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। मल्टीमीटर को लगाएंगे कंटिन्यूटी पे, ठीक है। यदि इस रुम हिटर का रॉड ठीक होगा तो इस रुम हिटर के रॉड में जो दोनों साइड में जब हम तार को टच करेंगे तो मल्टीमीटर के अंदर बीप की आवाज़ आएगी। देखिए, जब मैं ऊपर वाले रॉड के दोनों सिरे पर मल्टीमीटर का प्रॉब टच कर रहा हूं तो इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद रॉड खराब है। तो नीचे वाले को चेक करते हैं। देखिए, नीचे वाले में भी कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि दोनों ही रॉड खराब है। यदि मान लीजिए आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तब भी आप इस रॉड को चेक कर सकते हैं। इसके लिए आप क्या करना है, इस तरह का कोई वायर लेना है और दोनों वायर को रॉड के दोनों सिरों पे इस तरीके से लपेट देना है, ठीक है। लपेटने के बाद इसे हम बिजली के बोर्ड में लगाएंगे। तो देखिए, बिजली के बोर्ड में लगाने के बाद भी इस रॉड में कोई भी हरकत नहीं हो रही है। तो अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों रॉड को इसमें से निकाल लेंगे। तो रॉड को निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, रॉड में जो वायर लगे हैं इन वायर को हमें इस तरीके से निकालना है। उसके बाद इसमें देखिए कि लॉक लगा हुआ है, तो हम इस पत्ती को इस तरीके से पेचकस की मदद से सीधा कर देंगे और इस लॉक को हम इस तरीके से बाहर निकाल देंगे। तो ये रॉड बिल्कुल आराम से बाहर निकल जाएगा। देखिए, हमने दोनों रॉड को बाहर निकाल लिया है।
आपके घर में जो room heater है, उस room heater के अंदर जो रॉड लगा है, यदि आपको पता है कि कितने नंबर का है तो आप सेम उतने ही नंबर का रॉड लाकर उसमें लगा दीजिए। लेकिन यदि आपको पता नहीं है कि आपके room heater में जो रॉड लगा है वो कितने नंबर का है, तो अब क्या करना है कि उस रॉड को पहले निकाल लीजिए और निकाल कर सीधे लेके चले जाइए इलेक्ट्रॉनिक दुकान पे और वहाँ से आप उस साइज का रॉड खरीद के लाइए, क्योंकि ये रॉड कई साइज में आता है, 22 नंबर, 24 नंबर, 25 नंबर, 26 नंबर, इस तरीके से आता है। यदि आप बिना साइज का रॉड लाएंगे तो हो सकता है कि आपके room heater में वो फिट ना हो, या तो छोटा हो जाएगा नहीं तो बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए आपको बिल्कुल साइज का लाना है। रॉड का लगाना बिल्कुल आसान है। जिस तरीके से हमने रॉड को निकाला था, ऐसे रॉड को अंदर घुसेड़ देना है, अंदर डाल देना है और इसके ऊपर में एक पत्ती लगी हुई है लॉक करने के लिए, उस पत्ती को हम लगाकर और अंदर में उस पत्ती को मोड़ देंगे ताकि ये पत्ती लॉक हो जाए। फिलहाल मैं नीचे वाले में नया रॉड लगा देता हूँ और ऊपर वाले में जो फ्यूज रॉड है, जो खराब रॉड है, उसी को लगा देता हूँ। लगाने के बाद इनके सभी वायर को हम सही से लगा देंगे। यदि स्क्रू है तो स्क्रू टाइट कर देंगे और क्लिप है तो क्लिप लगा देंगे। अब चलिए एक बार चेक करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इस room heater का नीचे वाला रॉड जल रहा है जो कि नया है और ऊपर वाला रॉड फ्यूज है, क्योंकि हमको पता है कि पहले से ही खराब है। अब इसका जो ढक्कन है इसे हम सही से लगा देंगे। तो दोस्तों, इस तरीके से आप लोग भी अपने घर के room heater को बड़ी आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और इंटरेस्टिंग video में। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।